नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज चर्चा कर रहा हूं श्री PRASHANT KISHORE जी की। जब कल मैंने श्री PRASHANT KISHORE जी की पार्टी के संबंध में चर्चा की तो उनके कुछ समर्थकों ने कुछ इस तरह की टिप्पणियां की जैसे लग रहा हो कि उन्हें एक झटका सा लगा है। और जो न केवल इस राज्य की वरन पूरे देश के उन बड़े हिस्सों की जहां मनुस्मृति वाली सोच से लोग ग्रस्त रहे हैं पहले से, वो अपनी भाषा की मर्यादा तक भूल जाते हैं। वो इस बात को भूल जाते हैं कि भारतीय संविधान इस बात की किसी को इजाज़त नहीं देता कि आप किसी के विचार से अगर आप डिफर करते हैं तो आप उनके प्रति शालीन शब्दों का प्रयोग भी नहीं कर सकें और जो अमर्यादित शब्द हैं उसका उपयोग करें। ये आपकी संकीर्ण मानसिकता और घटिया सोच का परिचायक है। भारतीय संविधान बोलने की आज़ादी देता है, हाँ, उस बोलने की आज़ादी में राष्ट्रीय अखंडता, राष्ट्रीय एकता का ख्याल सभी व्यक्ति को रखना चाहिए। इसलिए मैं आज पुनः चर्चा कर रहा हूं सिर्फ PRASHANT KISHORE जी की। पहले जो बातें मैं कह चुका हूं मैं वहां नहीं जाऊंगा। उन्होंने जो अपनी पार्टी का रजिस्ट्रेशन कराया है और अपने झंडे का जो स्वरूप भेजा है, जो उनके मंच पर भी था कि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी और डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब, जो हमारे संविधान निर्माण ड्राफ्टिंग समिति के चेयरमैन थे, और इनको कहिए कि यही एक्चुअल, अ, निर्माता है भारतीय संविधान के, उनकी तस्वीर। लेकिन जो उन्होंने घोषणा की, मैं सिर्फ एक इशू पर जाना चाहता हूं कि उन्होंने कहा कि सत्ता में यदि हमारी पार्टी आती है तो एक घंटे के अंदर शराबबंदी समाप्त हो जाएगी। जिस राष्ट्रपिता की तस्वीर आप अपने झंडे में दे रहे हैं, जिस राष्ट्रपिता की तस्वीर आप अपने मंच पर लगा रहे हैं, क्या उनकी इस वाणी को आपने ध्यान नहीं, में नहीं रखा? उन्होंने एक बार कहा था बापू ने कि यदि मुझे कुछ देर के लिए भी इस देश का शासक बना दिया जाए तो मेरा पहला आदेश शराबबंदी का होगा। आज भी गुजरात जो उनकी जन्मभूमि है, वहाँ शराबबंदी। बिहार में जननायक कर्पूरी ठाकुर जी, जिनको इस वर्ष भारत रत्न से सम्मानित किया गया, वस्तुतः ऐसे महारत्न को तो उनके जीवन काल में ही सम्मानित किया जाना चाहिए था। भारत रत्न से देर से ही सही सम्मानित किया गया। जब वे 1977 में दूसरी बार मुख्यमंत्री के पद पर आसीन हुए थे तो उन्होंने शराबबंदी लागू की थी इस राज्य में। उनके बाद में आने वाली सरकार ने फिर वापस ले लिया। क्या पैसा कमाना ही किसी राज्य का मुख्य उद्देश्य होना चाहिए क्या? ये तो बहुत बड़ी बात है कि कर्पूरी जी ने रिस्क लिया और श्री नीतीश कुमार जी ने 2016 में रिस्क लिया। इस राज्य की महिलाओं की भावनाओं को देखते हुए, चाहे वो किसी भी जाति की हो, किसी भी धर्म की हो, बिहार वासियों ने देखा है यहाँ पर जलील होते हुए गरीब परिवार की महिलाओं, बच्चों को अपने पिता के द्वारा कि वो अगर ठेला चलाकर आ रहा है, सब्जी बेच कर आ रहा है, ऑटो चलाकर आ रहा है, कार चला के भाड़े पर आ रहा है, वो आधी राशि शराब पी लेता है। वो PRASHANT KISHORE जी अन्य कुछ नेताओं की तरह, जिसमें हमारे माननीय पूर्व मुख्यमंत्री और वर्तमान में केंद्रीय मंत्री श्री जीतन राम मांझी साहब भी हैं, ये लोग बराबर कहते हैं कि शराब तो मिल रही है। अरे कहाँ मिल रही है? क्या गरीब उस शराब के लत में आ रहे हैं? शादी विवाह के जुलूस जो लोग निकलते थे तो रास्ता ब्लॉक हो जाता था, दो घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे। आज खपत भरी है गरीबों के परिवारों में सब्जी पर, खपत भरी है दवाओं पर, खपत भरी है कपड़ों पर, खपत भरी है पढ़ाई लिखाई पर, खपत भरी है उनकी शिक्षा दीक्षा पर। और खासकर गरीब परिवार बहुत ही सुख चैन से है। इसलिए उनका ये कहना कि एक घंटे के अंदर शराब बंदी वाले आदेश को वापस ले जाया जाएगा, ये इस राज्य के महिलाओं के लिए अपमान की बात है। और वहाँ पर कुछ यूट्यूब चैनल वाले या कुछ चैनल वाले जो महिलाओं से पूछ रहे थे वेटनरी कैंपस में, तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम लोग कभी भी शराबबंदी का को हटाने का समर्थन नहीं कर सकते।
तो मैं श्री PRASHANT KISHORE जी से अनुरोध करूंगा कि जोश में होश मत खोइए। ठीक है, आपकी पार्टी का क्या अस्तित्व होगा ये तो 2025 के चुनाव में आएगा। आपने मंच से स्वीकार किया है कि श्री लालू प्रसाद यादव जी को इस राज्य की जनता ने वोट किया, क्योंकि उन्होंने और आवाज़ के लिए और उन्होंने आवाज़ दी। यह सच है कि श्री लालू प्रसाद यादव जी ने कर्पूरी जी के बाद बिहार के गरीबों को, मजलूमों को, दलितों को, पिछड़ों को, अल्पसंख्यकों को आवा-, आवाज़ दी, जो मनुस्मृति के प्रभाव तले दबे हुए थे, जिन्हें खाट पर बैठने नहीं दिया जाता था, गांव में चप्पल नहीं पहनने दिया जाता था, हर तरह से अपमानित होना पड़ता था। हम लोगों ने समाज में देखा है कि 8 वर्ष 10 वर्ष का बच्चा रे तो करता था प-, 50-60 वर्ष के बुजुर्गों के साथ। क्या इस बात को भूल गए हैं श्री PRASHANT KISHORE जी? आपने मंच से कहा कि यहाँ की जनता ने श्री नीतीश कुमार जी को बिजली और सड़क के लिए दिया। नीतीश कुमार जी के समय में बहुत, अ, तरह के विकास हुए हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर्स भरे हैं राज्य में, सड़कों का जाल बिछा है, पुलों का जाल बिछा है, स्कूलों के बिल्डिंग बने हैं, सभी कार्यालयों के इंफ्रास्ट्रक्चर में वृद्धि हुई और पढ़ाई की दशा दिशा बहुत बदली। तो आपकी असली नज़र है कि वर्ष 1990 से लेकर अभी तक जो पिछड़ों का शासन चल रहा है, सामाजिक न्याय के लोगों का, आप वहां से सत्ता खींचने की तैयारी कर रहे हैं। सबको पार्टी बनाने का अधिकार है, आपने भी पार्टी बनाई, अच्छी बात, लेकिन शराबबंदी के निर्णय पर आपको पुनर्विचार करना चाहिए। अन्यथा आप यह मानकर चलिए कि बिहार की जनता और खासकर जो 50% आबादी है महिलाओं की, गरीबों की, जो S C, S T, O B C, E B C है, वहाँ पर तो आप कोई पैठ नहीं कर पाएंगे। भले आपके साथ बहुत से लोग, अ, जुड़ रहे हों, जो जिनको ये है कि उन्हें बहुत महत्वपूर्ण पार्टियों से टिकट 2025 के विधानसभा चुनाव में मिलने की संभावना नहीं है, वो आपके पास आ रहे हैं बड़ी संख्या में, तो आपकी पार्टी को देखना चाहिए, लेकिन शराबबंदी के निर्णय पर आपको पुनर्विचार करना चाहिए। ये न केवल बिहार की जनता वरन पूरे देश के लिए एक अच्छी बात होगी। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय हिंद।